हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का AGRO WITH RAVI में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम सभी fundamental of plant breeding का लेक्चर वन लेंगे, जिसमें आज हम पादप प्रजनन से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की जो क्लास है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि चैनल पर आने वाले इसी प्रकार की और भी वीडियो की सूचनाएँ आपको सबसे पहले प्राप्त हों। और अगर आप वीडियो की PDF लेना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो बात करते हैं पादप प्रजनन की संकल्पना या पादप प्रजनन की आधारभूति या पादप प्रजनन का कॉन्सेप्ट क्या है। तो सबसे पहले जो पादप प्रजनन की संकल्पना है वो यह है, इसे बड़े ध्यान देने वाली बात यह है कि पादप जनन एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, जबकि पादप प्रजनन एक कृत्रिम प्रक्रिया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बड़ी ही गौर करने वाली बात है कि पादप जनन यह प्राकृतिक प्रक्रिया है और पादप प्रजनन यह एक कृत्रिम प्रक्रिया है। अब बात करते हैं पादप प्रजनन की कि पादप प्रजनन क्या है। तो यह एक प्रकार की कला या विज्ञान है जिसके द्वारा पौधों को अधिक आर्थिक महत्व का बनाने के लिए उनकी आनुवंशिकता में सुधार किया जा सकता है या सुधार किया जाता है। तो पादप प्रजनन क्या है? तो यह एक प्रकार की कला या विज्ञान है जिसके द्वारा पौधों को आर्थिक महत्व का बनाने के लिए उनकी आनुवंशिकता में सुधार किया जाता है। अब आनुवंशिक सुधार किस प्रकार के किए जाते हैं? जैसे कि ओज में वृद्धि, उनकी नहीं गिरने वाली फसलें, अर्थात ऐसी फसलें जो ना गिरे हवा की तेज हवा में, और कीट प्रतिरोधी, अर्थात उनमें कीट ना लगे, रोग प्रतिरोधी, शीत प्रतिरोधी, सूखा प्रतिरोधी, इस प्रकार की जो फसलें होती हैं इनका आर्थिक महत्व ज़्यादा बढ़ जाता है, इनका आनुवंशिकता में सुधार किया जाए तब। अब बात करते हैं पादप प्रजनन की प्रकृति कैसी होनी चाहिए या पादप प्रजनन की प्रकृति कैसी होती है। तो प्रारंभ में पादप प्रजनन का स्वरूप कलात्मक था। प्रारंभ में जो पादप प्रजनन का स्वरूप था वो कलात्मक था। जैसे जैसे पादप प्रजनकों का ज्ञान बढ़ता गया, वैसे वैसे पादप प्रजनन में विज्ञान का प्रयोग अधिक होने लगा तथा कला का प्रयोग कम होता गया। तो पादप प्रजनन क्या है? यह कृत्रिम प्रक्रिया है और पादप जनन यह प्राकृतिक क्रिया है। इसमें बिल्कुल कंफ्यूज होने वाली आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पादप जनन यह प्राकृतिक प्रक्रिया है और पादप प्रजनन यह कृत्रिम प्रक्रिया है। पादप प्रजनन क्या है? किसी भी पौधे को अधिक आर्थिक महत्व देने के लिए उसमें जो आनुवंशिक सुधार किए जाते हैं वो पादप प्रजनन के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार पादप प्रजनन की प्रकृति कलात्मक व वैज्ञानिक दोनों होती है। अब बात करते हैं पादप प्रजनन के उद्देश्य की। पादप प्रजनन का उद्देश्य क्या है? तो जो पादप प्रजनन का उद्देश्य है वो यह है कि पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य पौधों में स्थायी आनुवंशिक परिवर्तन करना, जिससे उन्हें अधिक महत्व बनाया जा सके। तो पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उसका मुख्य उद्देश्य यह है कि पौधों को स्थायी आनुवंशिक परिवर्तन करना चाहिए, जिससे उन्हें अधिक आर्थिक महत्व का बनाया जा सके।
जैसे कि अधिक उपज, जब पौधे से अधिक उपज होगी तो आमदनी भी अधिक होगी, गुणवत्ता में सुधार होगा तो भी अधिक आमदनी होगी, क्योंकि जब किसी भी वस्तु हो या किसी भी पौधा हो, अगर उसमें गुणवत्ता है तो उसकी जो बिक्री होती है वो अधिक होती है, जिससे कि जो किसान व्यक्ति है उसकी जो आमदनी है वो दुगनी हो जाती है या अधिक हो जाती है। अधिक उपज अगर किसी फसल में अधिक उपज होती है तो उससे क्या है, आमदनी अधिक होती है। अब बात करते हैं प्रतिरोधी किस्मों का निर्माण। क्या? प्रतिरोधी किस्मों का निर्माण, जैसे कि कीटरोधिता, रोगरोधिता, शीतरोधिता, सूखारोधिता। अब बात करते हैं अधिक दक्षता वाली किस्मों का विकास। पादप प्रजनन में जो अधिक दक्षता वाली किस्में हैं वो किस प्रकार से होती हैं, जिससे पौधे खाद, उर्वरकों व सिंचाई का अधिक उपयोग कर सकें। अधिक दक्षता वाली जो किस्मों का विकास इसलिए किया जाता है जिससे कि जो पौधे खाद, उर्वरक व सिंचाई का अधिक उपयोग कर सकें। अब बात करते हैं शीघ्र पकने वाली किस्मों का विकास किस लिए किया जाता है। तो जो शीघ्र पकने वाली किस्मों का विकास रोगों व कीटों से पौधों को बचाया जा सकता है। अर्थात जब फसल जल्दी शीघ्र पक जाएगी तो क्या कहते हैं, जो रोग और कीट हैं उनसे पौधों का बचाव हो जाता है। एक साथ पकने वाली किस्मों का विकास, जी हाँ दोस्तों, जैसे कि एक साथ जो पकने वाली किस्मों का विकास किया जाता है वो किस लिए किया जाता है, किया जाता है तो उनका जो विकास है वो विसरण की समस्या खत्म हो जाती है, जिससे कि उपज बढ़ जाती है। जो भी फसलें एक साथ उत्पन्न होती हैं उनमें जो विसरण की समस्या होती है वो खत्म हो जाती है और उपज जो होती है वो अधिक हो जाती है। अब बात करते हैं पादप प्रजनन का योगदान या पादप प्रजनन के योगदान पर नज़र डालिए या टिप्पणी करिएगा। कई बार प्रश्न इस प्रकार बन जाता है आपकी परीक्षा में कि पादप प्रजनन का योगदान पर टिप्पणी करिएगा, संक्षेप में टिप्पणी करिएगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो इस प्रकार होने वाला है। सबसे पहले भारतीय गन्ने का नोबेलाइजेशन, यह एक टिप्पणी के अंतर्गत आता है कि भारतीय गन्ने का नोबेलाइजेशन। तो गन्ना प्रजनन केंद्र कोयम्बटूर, गन्ना प्रजनन केंद्र कोयम्बटूर पर भारतीय गन्ने का संकरण उष्ण कटिबंधीय गन्ने सेरुकम आफ्रिकम से करा कर भारतीय गन्ने में सुधार किया गया। भारतीय गन्ना बहुत अधिक कठोर, बहुत कम उपज व बहुत कम रस वाला होता है, जबकि उष्णकटिबंधीय गन्ना बहुत अधिक कोमल, अधिक उपज व बहुत अधिक रस वाला होता है। बहुत कम रेशे वाला होता है, जिसका तना मोटा व छिलका मुलायम होता है। परंतु उष्णकटिबंधीय गन्ना उत्तर भारतीय जलवायु में कम उपज देता है, इसलिए उष्णकटिबंधीय गन्ने के उत्तम लक्षणों भारतीय गन्ने के में स्थानांतरित करने के लिए इन दोनों के मध्य संकरण कराया गया और इस प्रक्रिया को भारतीय गन्ने का नोबेलाइजेशन कहते हैं। कई बार परीक्षा में प्रश्न यह बन जाता है आपकी कि गन्ने का नोबलाइजेशन किसे कहते हैं या नोबलाइजेशन क्या है, गन्ने का नोबलाइजेशन क्या है, तो जो उसका उत्तर है वो आप लिख सकते हैं। अब बात करते हैं अर्धबौनी किस्मों का विकास, कि अर्धबौनी किस्मों का विकास किस लिए किया जाता है।
जैसे कि धान में जो अर्धबौनी किस्में हैं वो है डी जियो बुगेन। क्या है? डी जियो बुगेन। दूसरी है टेक्चिकिंग नेटिव वन, इसे टी एन वन भी कहते हैं, और दूसरी है I R eight इत्यादि। और भी हैं फसलें, लेकिन ये जो महत्वपूर्ण फसलें बताई हैं आपको, यह सभी अर्धबौनी फसलें हैं गन्ने धान की। उसके बाद बात करते हैं इन जो तीनों किस्मों के जो गुण हैं वो निम्न प्रकार से पाए जाते हैं। जो पहला गुण है, ये नहीं गिरने वाली होती हैं, अधिक उपज देने वाली होती हैं, उर्वरक प्रतिक्रियात्मक होता है और प्रकाश संवेदी होती हैं। क्या होती हैं? प्रकाश असंवेदी होती हैं। अब बात करते हैं गेहूं में, तो जो गेहूं की अर्धबौनी किस्म है वो है कल्याण, सोना, सोनालिका इत्यादि, या जो है गेहूं की अर्धबौनी किस्मों में आती हैं। अब इनमें जो गुण पाए जाते हैं वो इस प्रकार पाए जाते हैं, या भी नहीं गिरने वाली होती हैं, अधिक उपज देने वाली होती हैं, उर्वरक प्रतिक्रियात्मक होती हैं, या कंड प्रतिरोधी होती हैं और प्रकाश असंवेदी होती हैं। अब बात करते हैं प्रकाश में संकर किस्मों का विकास किस लिए किया जाता है। ये कपास के संकर किस्मों पर टिप्पणी कीजिएगा, संकर किस्मों के विकास पर टिप्पणी करिएगा। इस प्रकार आपकी परीक्षा में प्रश्न अधिकतर बना आया है कि कपास में संकर किस्मों का विकास पर संक्षेप में टिप्पणी करिएगा। तो सी टी पटेल के द्वारा गुजरात कृषि विश्वविद्यालय जी ए यू के सूरत केंद्र पर गैस्कुमम हिरसुटम की दो किस्मों के मध्य संकरण कराया गया, कराकर एच फोर किस्म विकसित की गई। सावित्री और कपास की जो अन्य संकर किस्में हैं वो इस प्रकार हैं, जैसे कि गोदावरी, सावित्री, बारलक्ष्मी, जयलक्ष्मी, यह सभी कपास की अन्य संकर किस्में हैं। अब बात करते हैं ज्वार, बाजरा व मक्का में संकर किस्मों का विकास। तो जो ज्वार में जो संकर किस्मों का विकास हुआ है वो इस प्रकार हो, जैसे कि सी एस एच वन से सी एच इलेवन तक, या सभी जो संकर किस्मों के विकास के अंतर्गत यह फसलें उत्पन्न की गई हैं। मक्के की तो P H V ten, P H V fourteen और P J one hundred four, V K five hundred six. अब बात करते हैं मक्का में जो फसलें विकसित की गई हैं संकर के दौरान, वो जैसे कि मंजरी, विक्रम, सोना, किसान इत्यादि, यह सभी मक्के में आती हैं फसलें। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेक्चर के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।